एक बिजनस में पैसा आता है या पैसा जाता है अगर पैसा बिजनस में आये तो receipt voucher में entry होता है अगर बिजनस से पैसा जाये तो payment voucher में entry होता है तो बिजनस में पैसा cash या bank के transaction से आता है या जाता है तो आज का हमारा class है payment voucher जिसमें हम सीखेंगे business से पैसा जाना यानि payment करन सो बिजनेस में payment कैसे होता है, क्यूं होता है, और उसका entry हम कैसे करेंगे, यह सब हम आज के payment voucher के class में सीखेंगे. एक business में payment कहा कहा होता है, हम example लेते हैं, सबसे पहले हम हमारे supplier को payment करेंगे जिससे हमारा माल आता है हमने जैसे पहले purchase voucher के class में national trading company से माल खरीदा था उसे payment करेंगे इसके बाद, business में हम assets खरीदते हैं, जैसे की computer, printer, furniture, delivery, van, इत्यादी, यह सब खरीदने के लिए हमें payment करना होता है इसके अलाबा, खर्चे यानी expenses जैसे की, staff salary, office rent, shop rent, interest on bank loan, bank charges, legal charges, office expenses, advertisement expenses, printing and stationery यह कुछ example है, जो हमें payment करना पड़ता है business में payment दो types से होते हैं, एक cash payment और दूसरा bank से payment जैसे की, हम check issue करते हैं, या online transfer करते हैं आज कल digital payment भी होता है, लेकिन वो एक bank payment ही है payment voucher को active करने के लिए, keyboard में F5KK को press कीजिए जिस तरह हमने receipt voucher में transaction को entry किया था, यहां भी transaction का entry same होता है सो सबसे पहले हम party को payment करेंगे, party हमारा national trading company है हम party को check से payment करेंगे, हम यहाँ F2 से date को change कर लेते हैं यह एक sample check है, business में इसी तरह party को check से payment किया जाता है अब हम account में अपना bank account select करेंगे, जो की state bank है निचे हमें party जो की national trading company है, उसे type करेंगे और select करेंगे तो party के निचे balance 26,029 credit बता रहा है अब amount दे देते हैं, तो balance 0 हो जाएगा, क्योंके हमने पूरा payment check से दे दिया अब enter कीजिए, यहाँ आपको check detail देना होता है transaction type में check को select कीजिए, check range को not applicable कीजिए और instrument number में check number डाल दीजिए, हर check में एक number होता है और अब enter कर दीजिए, हम यहाँ narration दे देंगे, और entry को save कर लेंगे हमें यहाँ debit या credit का rule को याद करके रखना नहीं होता पैसा जा रहा है, तो आप account में cash या bank select कर लीजिए और किसे जा रहा है, उसका नाम निचे select कर लीजिए यहाँ हमने single party को payment किया check से, अगर business में एक ही दिन में एक से ज्यादा check issue करके payment होता है, तो multiple entry करना होगा example लेते है, हमने एक ही दिन में computer, printer और delivery when खरीदा तो उसको entry करेंगे, computer for office जो की fixed asset है यह ledger हमने पहले, create a ledger के class में बनाया था, आप उसे select कीजिए, और amount में 30,000 डाल दीजिए next printer for office का ledger हम को बनाना होगा, जो की हमने पहले नहीं बनाया था, आप यहाँ alt plus c को keyboard में प्रेस कीजिए और नया ledger create करना है, printer for office का बना लीजिए, under में fixed assets लीजिए, और keyboard में control plus ak की से save कर लीजिए, अब इसका amount हमें डालना है 10,000 यहाँ अगला item है delivery van, जो की हमने पहले ledger में नहीं बनाया था, इसे भी आप alt plus c क की से बना लीजिए, और save कर दीजिए, टैली में alt plus c क कमान से directly कोई भी ledger या item बन जाता है, हमें बाहर जाके account info या inventory info में जाना नहीं पड़ता, अब amount 6,000,000 डाल दीजिए, अब enter करने के ब छोटे छोटे item का हम multiple entry करते हैं, तो चलता है, तो आपने अभी जाना bank से payment की entry कैसे होता है, जैसे कि हमने जाना अगर payment check से हो तो हम bank select करते हैं, लेकिन business में cash payment भी होता है, example लेते हैं, account में cash select कर लीजिए, हमारा business जैसे की rent में है, हमें shop owner को rent देना होता है, इसे हम cash payment करते है तो rent का amount डाल दीजिए, यह cash payment हुआ, similarly, office expenses, एक business में छोटे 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 खर्चे होते हैं, जो हमें cash से payment करना पड़ता है, तो यहां office expenses में amount डाल दीजिए, और भी छोटे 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 खर्चे जैसे की staff expenses, यह सब खर्चे हमें business में cash से payment होता है, इसलिए यहां हमें account मे cash लेते हैं, और निचे खर्चे का नाम लिखते हैं, आपको बस यह याद रखना है, cash से payment हुआ तो account में cash सेलेक्ट करना है, bank से हुआ तो bank सेलेक्ट करना है, अब हम narration डाल देंगे और voucher entry को save कर देंगे, तो आपने यहां जाना की payment का entry कैसे होता है, कुछ tutorial में आपको debit, credit य to buy को याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आप simple entry कीजिए, बाकी सब tally में automatic ले लेता है, so friends, हमने आज payment voucher में entry कैसे करते हैं, वो सीखा, हम आपको एक beginner के हिसाब से step by step कैसे सिख पाए, इसके लिए बहुत research करके video tutorial बनाते हैं, जिससे आपको कोई भी class में confusion ना हो, हमारा computer training में 10 साल से भी ज्यादा का experience है, आपको बस सारे class को एक के बाद एक video देख के सीखना है, और practice करना है, आप कोई भी class मिस करते हैं, या आधा अधूरा देख के छोड़ देते हैं, तो आप confused हो जाएंगे, आपको सिर्फ हर दिन 30 मिनट का time देना पड़ेगा, हमारे class में tally क हर वो advance option आगे जाके cover करेंगे, यह class कैसा लगा हमें जरूर comment करके बताईए, और subscribe जरूर कीजिए, ठैंक यू